देश के इतिहास में 30 दिसम्बर की ये तारीक बहुत ही आइतिहासिक रही है आजके ही दिन 1943 में नेताजी सुभाच अंद्र बोज ने अंडमान में जंडा फैरा कर भारत की आजादी का जैगोश किया था आजादी के अंदोलन से जुड़े ऐसे पावन दिवस पर आज हम आजादी के अम्रित काल के संकल्प को आगे बढ़ा रहे हैं आज विक्षिद भारत के निर्मान को गती देने के अभियान को अयोध्यान नगरी से नई उर्जा मिल रही है आज यहाँ 15,000 करोड रुपे से अधिक के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है इंफ्रास्ट्रेक्टर से जुड़े ये काम आधुनिक अयोध्या को देश के नक्से पर फिर से गवरव के साथ स्थापित करेंगे कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के बीच ये कारिया अयोध्यावासियों के अथक परिश्रम का परणाम है मैं सभी अवध्यावासियों को इन परियोजनाओं के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ मेरे परिवार जनो दुनिया में कोई भी देश हो अगर उसे विकास की नई उचाई पर पहुंचना है तो उसे अपनी विरासत को समालना ही होगा